Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं sonnet 18, shall I compare thee to a summer's day. Sonnet 18, इस Sonnet को लिखा है William Shakespeare ने। Shakespeare ने इस Sonnet को 1609 में पब्लिश किया और इस Sonnet की जो फॉर्म फॉलो की गई है उसे हम इंग्लिश और shakespearean sonnet कहते हैं। Sonnet क्या है, इसकी टाइप्स कौन-कौन सी है, उस पर मेरी अलग से वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसको फॉलो कर सकते हैं, देख सकते हैं। इस Sonnet के अंदर आयम्बिक पेंटामीटर को यूज किया गया है। जो मैट्रिकल फॉर्म है वो है आयम्बिक पेंटामीटर और राइमिंग स्कीम है A B A B, C D C D, E F E F, G G. इस राइमिंग स्कीम को यूज किया गया है इस Sonnet के अंदर। और इस Sonnet का जो मेन आइडिया है वो ये है कि Sonnet का जो मेन सब्जेक्ट है, जो लवर है, महबूब है पोइट का, उसका मुवाजना किया गया है समर डे के साथ, गर्मी के एक दिन के साथ, और उसकी खूबसूरती को बयान किया गया है इस Sonnet के अंदर। इस Sonnet के अंदर मुख्तलिफ literary devices भी यूज़ की गई हैं, जैसा कि metaphor, imagery, personification, hyperbole and repetition. In literary devices को यूज़ किया गया है इस Sonnet के अंदर। तो ओवरऑल इस Sonnet का मीनिंग क्या है? The beauty of an individual is more constant than the summer weather, कि गर्मी के मौसम से ज़्यादा कांस्टेंट है एक इंसान की खूबसूरती। तो चलिए Sonnet को पढ़ते हैं हम। इस Sonnet के थ्री क्वाट्रेन्स हैं और एक कपलेट। क्वाट्रेन कहते हैं फोर लाइन के एक स्टैंजा को। तो इस Sonnet के अंदर थ्री क्वाट्रेन्स हैं और एक कपलेट है। तो फर्स्ट क्वाट्रेन है shall I compare thee to a summer's day, क्या मुझे तुम्हारा मुवाजना करना चाहिए गर्मी के एक दिन के साथ? तो पोइट यहाँ पर सवाल पूछ रहा है अपने महबूब से कि क्या मैं तुम्हें मिलाऊं गर्मी के एक दिन के साथ? Thou art more lovely and more temperate. Thou मतलब you, art मतलब आर, तुम ज्यादा खूबसूरत हो, ज्यादा हसीन हो, गर्मी के मौसम से ज्यादा खूबसूरत हो। Rough winds do shake the darling buds of May. खुश्क मौसम, खुश्क हवाएं हिला देती हैं मई के मौसम के अंदर खिलने वाली कलियों को। एंड समर्स लीस, और गर्मी का ठेका, hath all too short a date, वो भी थोड़े वक्त में ख़त्म हो जाता है, मतलब गर्मी का भी वक्त थोड़ा होता है। तो इस स्टैंजा के अंदर इन फोर लाइंस, इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर पोइट क्या कह रहा है? वो पहले तो सवाल पूछता है अपने लवर से और उसके बाद खुद ही उसका जवाब देते हुए कहता है कि तुम गर्मी के मौसम से ज़्यादा खूबसूरत हो। गर्मी का मौसम तो बहुत शिद्दत में आता है, वो तो कलियों को ही हिला कर रख देता है, लेकिन तुम तो उससे ज़्यादा खूबसूरत हो।
गर्मी का मौसम एक ना एक दिन ख़त्म हो जाना है, लेकिन तुम्हारी खूबसूरती कभी ख़त्म नहीं होने वाली। उसके बाद है second quatrain. Sometime too hot the eye of heaven shines. कभी कभार सूरज बहुत ज़्यादा चमकता है, बहुत शिद्दत से चमकता है। And often is his gold complexion dimmed, और अक्सर उसकी सुनहरी रंगत धीमी पड़ जाती है। And every fair from fair sometime declines, और हर खूबसूरत चीज़ का ज़वाल है। बाय चांस, इत्तफाकन, हादसाती तौर पर, और नेचर्स चेंजिंग कोर्स अनट्रिम्ड, या कुदरती तौर पर, कुदरत के ना बदलते हुए मौसम के साथ। तो ये है सेकंड क्वाट्रेन। इसके अंदर हम देखते हैं कि पोइट सूरज को पर्सोनिफाई कर रहा है, इंसान की खूबियों से नवाजते हुए कह रहा है कि उसकी आंखें चमकती हैं, लेकिन पोइट ये कह रहा है कि हर खूबसूरत चीज़ का एक ना एक दिन ज़वाल तो है, लेकिन उसके लवर का कोई ज़वाल नहीं होगा। हर चीज़ बाय चांस या कुदरती तौर पर ख़त्म हो जाती है, तो इसी तरह से गर्मी का मौसम भी ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो उसके लवर की खूबसूरती है वो कभी ख़त्म नहीं होने वाली। उसके बाद है third quatrain. But thy eternal summer shall not fade, लेकिन तुम कभी भी, तुम्हारे अंदर जो गर्मी का मौसम है या खूबसूरती है वो कभी मद्धम नहीं पड़ेगी। Nor lose possession of that fair thou owest, और जो तुम्हारी मलकियत है खूबसूरती वो भी कभी मद्धम नहीं पड़ेगी। Nor shall death brag thou wanderest in his shade, ना ही कभी मौत तुम्हारी खूबसूरती को अपने साए के अंदर खींच कर ले जाएगी। When in eternal lines to time thou growest, जब तुम वक्त की लकीरों में हमेशा के लिए पलो बढ़ोगे। तो यहाँ पर भी पोइट को हम देखते हैं कि वो पर्सोनिफाई कर रहा है मौत को, कि वो तुम्हें अपने साए में खींच कर ले जाएगी। तो यह है थर्ड क्वाट्रेन। तो इस थर्ड क्वाट्रेन की जो फर्स्ट लाइन है उसे हम वोल्टा कहेंगे, यानी कि टर्निंग पॉइंट। तो पोइट यहाँ पर टर्न लेते हुए अपने सवाल का जवाब देता है कि जो उसका लवर है उसकी खूबसूरती कभी मद्धम नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो अपनी पोइट्री के जरिए उसको जिंदा रखेगा। मौत भी उसे अपने साए में नहीं लेकर जा सकती, वो उसकी लाइंस के जरिए, उसकी पोइट्री के जरिए हमेशा जिंदा रहेगा। अब लास्ट टू लाइंस हैं कपलेट, जिसके अंदर पोइट रीजन बयान कर रहा है उसके जिंदा रहने की। So long as man can breathe और आईज कैन सी, जब तक इंसान सांस ले रहा है और आंखें देख रही हैं। So long lives this and this gives life to thee, thee मतलब यू, जब तक मेरी पोइट्री जिंदा रहेगी और इसके साथ साथ तुम भी जिंदा रहोगे। तो यहाँ पर पोइट रीजन बयान कर रहा है कि तुम किस तरह से हमेशा के लिए जिंदा रहोगे, तुम्हारी खूबसूरती कैसे हमेशा रहेगी। वो कैसे रहेगी कि जैसे मेरी पोइट्री को लोग पढ़ेंगे वो तुम्हारी खूबसूरती को भी बयान करेंगे। तो ये है सोनेट, जिसके अंदर थ्री क्वाट्रेन्स हैं और एक कपलेट है।
अब इस Sonnet को अगर हम क्रिटिकली जज करें या एनालाइज करें तो ये Sonnet एक्चुअल में पोइटिक क्रिएशन के बारे में है। ये अगर एक इंडिविजुअल की खूबसूरती के बारे में है तो पोइटिक क्रिएशन के बारे में भी है। पोइट अपनी पोइट्री के ज़रिए एक इंसान की खूबसूरती को अमर तो कर रहा है, हमेशा के लिए वो ज़िंदा तो रहेगी, लेकिन पोइटिक क्रिएशन भी हमेशा रहेगी। पोइट को पता है कि इंसान ने एक ना एक दिन ख़त्म हो जाना है, वो हमेशा ज़िंदा नहीं रह सकता, लेकिन उसकी पोइट्री हमेशा ज़िंदा रहेगी। आने वाली नस्लें उसकी पोइट्री को पढ़ती रहेंगी और जैसे जैसे लोग उसकी पोइट्री को पढ़ेंगे उसकी आर्ट भी ज़िंदा रहेगी और उस आर्ट के ज़रिए जो उसकी इंस्पिरेशन है, जो उसका महबूब है, वो भी ज़िंदा रहेगा। तो पोइट अपनी आर्ट को भी ज़िंदा रख रहा है। इस Sonnet के ज़रिए वो एक इंसान की खूबसूरती बयान कर रहा है और अपनी पोइटिक आर्ट को भी बयान कर रहा है कि उस आर्ट के ज़रिए वो एक इंसान की खूबसूरती को हमेशा के लिए अमर कर रहा है। वो इंसान उसकी खूबसूरती उसकी आर्ट में हमेशा महफूज रहेंगी और आने वाली नस्लें उसे पढ़ती रहेंगी। उसका जो लवर, उसका जो महबूब है वो तो मर जाएगा, लेकिन उसकी खूबसूरती उसकी आर्ट में महफूज रहेगी। तो ये है Sonnet 18। इस असाइनमेंट को आप नोट भी कर सकते हैं और इस Sonnet के बारे में कोई भी क्वेश्चंस होंगे तो उसको इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब इस असाइनमेंट को उन क्वेश्चंस में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये काफ़ी हेल्पफुल होगी आप लोगों के लिए। तो ये है आज का लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।